दोस्तों आपने एक चीज तो जरूर नोटिस की होगी कि जब भी कभी आप गुस्से में होते हैं, परेशान होते हैं, एंक्शियस होते हैं या ठकान बहुत जादा होती है, चिड़चिड़ा पन होता हैं तो आपकी सासे कैसी तेज से आती जाती हैं, तेज होती हैं और वहीं जब आप शान्त होते हैं, रिलाक्स होते हैं या सुबह सुबह सो के उठे होते हैं, तो सासे कैसी आराम से आती जाती रहती हैं, तो इससे एक चीज तो पता चलता है, कि हमारे मन मस्तिस्क का जो कनेक्शन है, वो हमारी सासों के साथ बहुत गहरा है, अगर हम अपनी सासों क एक बात और दोस्तों मन का शांत ना होना फूरा दिन चिर्चरणापन महसूस होना इसके पीछे सबसे बड़ा कारण हमारी नीद का होता है अगर हमारी नीद रात की बहुत अच्छी, गहरी और प्यारी हो तो दूसरे दिन जब हम सुभा उठते हैं न तो वो तरो ताजगी हम महसूस कर सकते हैं हमारा मन भी बड़ा शान्त रहता है, दूसरे दिन हम जो भी काम करना चाहते हैं उसमें हम अच्छी तरीके से फोकस कर पाते हैं वहीं जब तक मन में कुछ न कुछ चलता रहेगा, मन शान्त नहीं होगा, जैसे किसी डिवाइस को आप स्विच अन कर दें और उसको आफ करना भूल जाये तो वो क्या होगा, डिस्चार्ज हो जाएगा उसी तरीके से नीद जो है हमें चार्ज करने का काम करती है, पूरी रात की नीद हमारे बॉड़ी को चार्ज करती है, जिसके कारण हम दूसरे दिन उस एनरजी को उस उर्जा को उपियोग करते हैं अपने काम में लेकिन वही अगर मन पूरी रात चलता रहे दिन भर जो कुछ भी हुआ रात में भी वही सारे खयाल आते रहे और आपको करवटे बदलनी पड़े आप अच्छी तरीके से सो ना पाएं तो इससे हमारा मानसिक तनाव और अधिक बढ़ जाएगा तो मानसिक तनाव बढ़ेगा तो नीद नहीं आएगी तो मानसिक तनाव बढ़ेगा ये दोनों चीज़े एक सिक्के के दो पहलू है तो इन अभ्यासों को करने से आपका मानसिक तनाव भी कम होगा और साथ ही रात में गहरी नीद भी आएगी तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप करेंगे सम वृत्ती प्रानायाम का अभ्यास इंग्लिश में इसको कहते हैं equal ratio breathing इसको मैं step by step आपको समझाऊंगी तो जो complete beginner है न वो भी इसका अभ्यास बड़ी आसानी से कर लेते है अगर चैनल में नए आये हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और अगर अल्रेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया नमस्कार दोस्तों मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल योगा विद शहीदा में दोस्तों कैसे हैं आप सभी तो चलिए सबसे पहले आपको बताती हूँ कि आज आप जब सम्रित्ती प्रानयाम का अभ्यास सीखेंगे इस वीडियो को देखकर तो और जब आप करेंगे तो इससे आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे सबसे बड़ा फायदा तो यह होगा कि मन जो इदर उदर बहुत भटकता रहता है ना दिमाग में कुछ न कुछ उधेड़ बुन चलती रहती है ओवर थिंकिंग की समस्या वो आपकी कंट्रोल होगी तो चलिए इन अभ्यासों को शुरू करते हैं लेकिन आप सोच रहे होंगे कि शहीदा ने आज लाव तो बता दिये लेकिन सावधानिया नहीं बताई तो मैं आपको बता दूँ आज के अभ्यास के ना कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है इस अभ्यास को किसी भी उम्र का व्यक्ति किसी भी जेंडर का व्यक्ति कर सकता है आपको कोई हेल्थ कंडिशन है फिर भी इसका अभ्यास बिना जीजग करें जैसे कब बहुत सारी प्र करेगा तो चलिए जादा देर ना किये हुए यह सारी प्रैक्टिस जल्दी जल्दी सीखते हैं और इनसे स्वास्त लाव पाते हैं जब भी आप प्रानयाम का भ्यास करें तो आराम से ऐसे पालती मार के क्रॉसलेग पोजीशन पर बैठ जाएं इस तरीके से ऐसे क्रॉसलेग देखािल लेकिन बहुत से बुझूर्ग ऐसे होंगे जिनके घुटने में दर्ध तो अपने पैर को आराम से बकाइदा ऐसे खोले चाहें तो पीछे दिवार के सहारा लेके भी बैठ सकते हैं और दोनों जुका हुआ नहीं होना चाहिए, रेड की हड़ी को आपको सीधा रखना है, तो चलिए, इस तरीके से cross leg position पर बैट जाए, मैंने आपको सारी possibility बताई, या तो सोफे में आप आराम से बैट जाए, रेड की हड़ी spinal cord सीधी है, चहरे को आप पूरी तरीके से relax छोड़ दे, neutral छ कर रहे है, सास ले नाक से, और नाक से फिर धीरे-धीरे सास को आपको छोड़ देना है, जितनी सास ले आप उतनी ही सास को नाक से छोड़ देना है, काउंटिंग के साथ यह अभ्यास कर रहे हैं सास लें और सास छोड़ दें बहरी लंबी सास नाक से लें लीख हुई सास को अब धीरे धीरे छोड़ने की कोशिश करें जितने कंट्रोल के साथ सास को छोड़ सकते हैं बढ़े आराम से वापस से सास लें 1,2,3,4 अब सासों को छोड़ें 1,2,3,4 पास ले लें 1,2,3,4 अब सासों को धीरे धीरे छोड़ दें तो इसमें मैं क्या कर रही हूँ जितनी सास ली उतनी सास छोड़ दी कंधों को मैंने रिलाक्स रखा अपनी रीड की हड़ी को मैंने रिलाक्स रखा चेहरे को मैंने रिलाक्स रखा मैंने ये तो नहीं किया ये नहीं किया ना आपको भी नहीं करना है समवृत्ति प्रानयाम का अभ्यास तो इसमें हम करेंगे पूरक यानि सांसों को लेना कुम्भक आंतर कुम्भक यानि सांसों को लेने के बाद अंदर रोक के रखना फिर उसके बाद रोकी हुई सास को छोड़ना यानि रेचक और फिर उसके बाद सास छोड़ने के बाद सासों को बाहर रोक के रखना यानि बहिर कुम्भग यानि चार इसमें अभ्यास होंगे तो सास लिया, अंदर रोक लिया, छोड़ा और फिर बाहर रोक लिया तो इस तरीके से एक box हो गया और इन सारी practices में हम breathing पर proper ध्यान रखेंगे कब सास ले रहे है, कब सास रोक रहे है, कब सास छोड़ रहे है और कब सासों को बाहर रोका इससे हमारे मन को वक्त मिलेगा ही नहीं कि वो कहीं भटक जाए तो अब जब हम अभ्यास करेंगे कमरगरदन को सीधी रखे हुए, चहरे पर वही relaxing smile रखते हुए पूरे कंधों को ढीला छोड़ दे, लटकने दे अपने अंगूठे को अंगूठे के बगलवाली उंगली के साथ जोड़ दे अपने ध्यान को अपनी नासिका के द्वार पर लेके आए नाक से सास ले ली हुई सास को अंदर रोक ले अंदर रोकी हुई सास को नाक से धीरे धीरे छोड़े जब सासों को बाहर छोड़ दिया है तो बाहर रोक की रखें तो ये हुआ एक चकर इसी तरीके के कम से कम आपको पाच चकर, साथ चकर, नौ चकर इस तरीके से जितने आपके पास टाइम हो क्योंकि मैंने शुरू में ही बताया इन सारी प्रैक्टिस के कोई भी लिमिटेशन्स नहीं है चले साथ में करते हैं सास लीजिए लीख हुई सास को रोक लीजिए अंदर फिर उसके बाद धीरे धीरे सासों को नाक से छोड़िए और जब आप सासों को बाहर छोड़ दें तो बाहर रोक के रखिए सास लीजिए सासों को अंदर रोकिए धीरे धीरे रोकी हुई सास को नाक से बाहर छोड़े बाहर छोड़ने के बाद सासों को बाहर रोक के रखिए अब आखों को बंद करके मैं सारा अभ्यास आपके साथ करूँगी आप जहां कहीं भी अभी बैटे हूँ ये वीडियो देख रहे हो तो मेरे साथ साथ अभ्यास कीजिए आखे बंद कर ली कमर गर्दन सीधी गहरी लंबी सास नाक से ली रोक लिया नाक से सास को छोड़ दिया और बाहर रोक लिया गहरी सास नाक से ले ली हुई सास को रोके रोकी हुई सास को छोड़े और सासों को बाहर रोके रखे इन्हेल 1,2,3,4 ने रोके रहिए इन्हेल 1,2,3,4 अगें एन्हेल 1,2,3,4 सासों को अनदर रोकें 1,2,3,4 वह बाहर है रहिए और सासों को बाहर रोके रखे इस अभ्यास को लगातार प्रंचीनियो करें जब तक अभ्यास कर सकते हैं आसानी से ये तो मैंने आपको एक अभ्यास आज करके बताया अगर आप इस तरीके की और भी अभ्यास सीखना चाहते अलग-अलग तरीके के प्रानाया, मेडिटेशन, ध्यान कैसे करते हैं, डीप रिलाक्सेशन में आपको कराऊंगी, तो आप सभी जॉइन कर सकते हैं, मेरे द्वारा संचालित की जाने वाली ओनलाइन योगा क्लासेस, इन ओनलाइन योगा क्लासेस को यकीन मानिए, कोई भी क्योंकि मेरे पढ़ाने की, मेरे सिखाने की जो टेकनीक है, वो इस तरीके की है, कि अगर आप बिगनर हैं, तो भी जॉइन करें, अगर अल्रेडी योग का भिहास कर रहे हैं, तो अपनी प्राक्टिस को और डेप्थ से समझे, और अगर आपकी हेल्थ कंडिशन किसी भी त अई सारे जो स्टूडेंट्स हैं, उनको उनकी हेल्थ कंडिशन से उभरने में बहुत मदद मिली हैं, लेकिन किसी कारण से, अगर आप इन क्लासे को जॉइन नहीं कर पाते हैं, जूम के माध्यान से, तो आप मेरे द्वारा कुछ कोर्से मैंने डेवलप किये हैं, जो कि य नयाम ध्यान इन वीडियो की मदद से, अपने घर के कमफर्ट जोन पर ही रहे के, कितनी भी बार कहीं भी कर ले, कहीं जाने की भी जरूरत नहीं हैं, अगर आप इन कोर्से और क्लासे के बारे में और भी जानकारी चाहते हैं, तो मैंने यहाँ पर अपनी वेबसाइट की ड वीडियो को देखते देखते रोकिए और इस WhatsApp नंबर पर एक WhatsApp कर दीजे, आपको Class और Courses के बारे में सारी जानकारी आपके मोबाइल पर भेज दी जाएगी, ऐसा जब आप अभ्यास करने लगेंगे और जैसे जैसे आपके सांस के रोकने की ख्रमता बढ़ती जाएगी, मन द यारी आज से ही शुरू कर दीजे, मन को अपना दास बनाने की और एक एक healthy life जीए, जिसमें किसी भी तरीके का कोई भी बंधन ना हो, कोई भी restriction ना हो, क्योंकि हम बाकी पूरी दुनिया को समहाल सकते हैं, लेकिन जब तक आप अपने मन को ना समहाल पाएं, तो फिर जीवन वियर्त है, तो देखा आपने कितनी आसानी से मैंने आपको step by step या भ्यास सिखाया, समझाया, आशा करती हूँ, हर एक चीज आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, लेकिन फिर भी कुछ ना समझ में आया हो, बिना किसी जीजग के मुझे नीचे कमेंट करके बत सब्सक्राइब कर लीजेगा, और अगर कर दिया है, तो आप सभी का शुक्रिया, इस वीडियो को खुद तक सीमित बत रखिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियो बहुत कम आपको देखने के लिए मिलेंगी, तो खुद भी अभ्यास कीजिए, और इस वीडियो के लिंक को अपने जल्दी बिलूंगी, नमस्ते